सागर से हमारे संवाददाता अनिल वर्मा की रिपोर्ट। दुधबारा एवं जौलनपुर में हुए 40 लाख के विकास कार्यों का भूमि पूजन किया और लोकार्पण। दुधबारा में गुलबाड़ा जल्द बनेगा सड़क मार्ग, दो जिलों को जोड़ेगा। केसली विकास खंड के ग्राम पंचायत दुधबारा एवं जोलनपुरा में कैबिनेट मंत्री हर्ष यादव ने 40 लाख की लागत से विकास कार्यों का किया भूमि पूजन एवं लोकार्पण। सरपंच प्रवेंद्र सिंह राजपूत ने दुधबारा से गुलबाड़ा तक पक्की सड़क मार्ग की मांग रखी थी, जिस पर मंत्री जी ने सहमति जताते हुए कहा कि बहुत जल्द दुधबारा से गोलबाड़ा तक पक्का सड़क मार्ग बनेगा, जो दो जिलों को रायसेन एवं सागर जिले को जोड़ेगा। इसके पहल जौलनपुर गांव में भी विकास कार्य की आधारशिला रखी गई। कार्यक्रम को सरपंच मुकेश सोनी, टहना जनपद सदस्य संजय जैन आदि उपस्थित रहे। सागर से हमारे संवाददाता अनिल वर्मा की रिपोर्ट। दतिया से हमारे संवाददाता रविदीप लिटोरिया की रिपोर्ट। भारत सरकार के खेल मंत्रालय द्वारा दतिया में नेहरू युवा केंद्र के जिला स्तरीय खेल प्रतियोगिता का आयोजन किया गया, जिसका समापन कार्यक्रम शनिवार को आयोजित किया गया। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि के रूप में मध्य प्रदेश के पूर्व मंत्री और दतिया विधायक डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा शामिल हुए, जहां कार्यक्रम के आयोजकों द्वारा डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा का फूल हार पहनाकर स्वागत किया गया। इस दौरान डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने उत्कृष्ट खिलाड़ियों को पुरस्कार देकर सम्मानित किया। वहीं खिलाड़ियों को संबोधित करते समय डॉक्टर मिश्रा ने कहा, समय पर सही निर्णय लेने वाला आने वाला कल सुना। बमीठा से हमारे संवाददाता अशोक नामदेव की रिपोर्ट। गरीब हरिजन किसान रमोला अहरबार को मृत दिखाकर कृषि की जमीन दबंगों ने हड़प ली। गरीब हरिजन निसहाय किसान को कृषि की जमीन दो दबंग सरपंचों ने मृत दिखाकर हड़प ली। रमोला पिता पोटा अहरबार अड़सठ साल निवासी भर भरवा गडरपुर की कृषि जमीन हल्का नंबर एक सौ अड़सठ रकबा जीरो दशमलव दो सौ पचहत्तर हेक्टर खसरा नंबर एक सौ अड़सठ रकबा नंबर जीरो दशमलव सात सौ तिरपन थी। किसान का आरोप है कि मेरे कृषि की जमीन में दो सरपंच रामगोपाल एवं चुन्नू ने मृत बताकर हड़प ली। किसान रमोला। छतरपुर से हमारे संवाददाता किशोरी श्रीवास की रिपोर्ट। जिले की कमान संभालते ही एसपी कुमार सौरभ ने नौगांव थाने का किया औचक निरीक्षण। थाना सहित चौकी प्रभारी व पुलिस बल के साथ की बैठक। थाना परिसर का मुआयना कर देखी कार्यप्रणाली। जिले की कमान संभालते ही एसपी कुमार गौरव कुमार सौरभ ने शनिवार की दोपहर अचानक नौगांव थाने का औचक निरीक्षण कर थाना प्रभारी सहित चौकी प्रभारियों व पुलिस बल के साथ बैठक कर थाने की कार्यप्रणाली की विवेचना की गई। इस दौरान एसपी कुमार सौरभ ने कहा कि यह मेरा प्रथम दौरा है और मैं यहां स्टाफ परिचय लेने आया हूं।